पाट का शीर्षक है एक की दो की दो बहने थी एक का नाम था एक केस वाली और दूसरी का नाम था दोन केस वाली दोनों बहने अपने अम्मा और बाबा के साथ एक छोटे से घर में रहती थी एक केस वाली का एक ही बाल था इसलिए सब उसे एक की बुलाते थे दोन केस वाली बड़ी घमंडी थी उसके दो बाल थे इसलिए सब उसे दोकी बुलाते थे अम्मा सोचती थी के दोकी जैसी सुन्दर लड़की तो दुनिया में है ही नहीं और बाबा उनको सोचने की फुरसती कहां काम में जो उल्जे रहते थे दोकी हमेशा अपनी बहन पर रॉब जमाती रहती एक दिन एक की घने जंगल में गई चलते चलते वो घने जंगल के बीच आ पहुची चारो तरफ सन्नाटा था अच्छानक उसने एक आवास सुनी पानी मुझे प्यास लगी है कोई पानी पिला लो एक की रुकी और उसने चारों तरफ घूम कर देखा वहां तो कोई नहीं था फिर उसने देखा सूखी मुर्जाई हुई मेहंदी की एक जाड़ी जिसके पत्ते सरसरा रहे थे पास में ही पानी की धारा बह रही थी एक की ने चुल्लू में पानी भरकर एक बार दो बार कई बार जाड़ी के उपर डाला मेहंदी की जाड़ी बोली धन्यवाद एक्की मैं तुम्हारी ये मदद याद रखूंगी एक्की आगे बढ़ गई फिर अचानक सन्नाटे में उसे एक और आवास सुनाई दी मुझे फूक लगी है कोई मुझे खाना खिला दो एक्की ने देखा कि एक मरियल सी गाए पेड से बंधी हुई थी एक्की ने घास फूस इकठी की और गाए को खिला दी उसके बाद उसने गाए के गले में बंधी रसी को खोल दिया धन्यवाद एक्की मैं तुम्हारी ये मदद हमेशा याद रखूंगी गाए ने कहा कि एक्की अब चलते चलते ठक गई थी उसे गर्मी भी लग रही थी उसे समझ नहीं आ रहा था कि अब वो क्या करे कहां जाए तब ही उसे दूर एक जोपड़ी दिखाए दी एक की दोड़ कर जोपड़ी तक गई और आवाज लगाई कोई है एक बूढ़ी अम्मा ने दर्वाजा खुला बूढ़ी अम्मा ने कहा आँ आ गई मेरी बच्ची मैं तुम्हारी ही राह देख रही थी आओ अंदर आ जाओ एक की हैरान हो गई और चुपचाप जोपड़ी में आ गई जोपड़ी में आ कर उसे बहुत अच्छा लगा बूढ़ी अम्मा ने कहा आओ बेटी तुम्हारे लिए नहाने का पानी तयार है पहले अच्छी तरह से तेल लगाओ और उसके बाद नहालो फिर हम खाना खाएंगे एक्की ने शर्माते हुए कहा नहीं नहीं अम्मा ने पुछकार कर कहा अरे नहीं क्या जैसा मैं कहती हूँ फैसा करो जी एक्की ने बूढ़ी अम्मा की बात मान ली पिर पता है क्या हुआ एक्की ने जैसी ही अपने सिर से तॉलिया हटाया तो उसने पाया कि उसके सिर पर एक नहीं पर अंतु बहुत सारे बाल थे एक्की इतनी खुश हुई के वो खाना खाही नहीं सकी बस बार बार वो बूढ़ी अम्मा का धन्यवाद ही करती रही बूढ़ी अम्मा ने मुस्कुराते हुए कहा तुम घर जाओ बेटी और हमेशा खुश रहो एक्की के तो जैसे पंक ही निकलाए वो सरपट घर की तरफ दोड़ चली रास्ते में उसे गाए ने मीठा मीठा दूध दिया और जाड़ी ने हाथों पर रचाने के लिए मेहंदी दी घर पहुँचकर एक्की ने सारी कहानी सुनाई दोखी कहानी सुनते ही सीधे जंगल की तरफ भागी दोखी इतना तेज भाग रही थी के ना उसने प्यासी जाड़ी और नहीं भूखी गाय की पुकार सुनी वो तो धर धलाती हुई जोपड़ी में घुस गई और बूढी अम्मा को हुकम दिया मेरे लिए नहाने का पानी तयार करो हाँ आओ मैं तुम्हारी ही रा देख रही थी पानी तयार है नहानों बूढी अम्मा ने दुक्की से कहा जटपट नहने के बाद जैसे ही दुक्की ने तॉलिया सिर से हटाया उसकी तो चीख निकल गए दुक्की के दो ही तो बाल थे और वे भी जड़ गए थे रोते रोते दुक्की घर की तरफ चलने लगी रास्ते में उसे गाए ने सींग मारा और मेहंदी की जड़ी ने काटे चुब हो दिये मगर अब दो की अपना सबक सीख चुकी थी इसके बाद एक की दो की अपने अमा बाबा के साथ खुशी खुशी रहने लगीं एक की दो की अभियाप सुन रहे थे ये कारक्रम विशे संयोजन डौक्टर मंजुला माथूर पाट समन्वय डौक्टर लता पांडे नर्मान संचालन प्रभुदयाल खट्टर आलेक संध्याराव कलाकार नीरश शर्मा शार्दा गुप्ता अरिदमन शर्मा राज श्रीत्रिवेदी सपना सिंग और जियोतिका तक्नीकी नियंत्रण पुष्पलता कुमार तक्नीकी समन्वय सतीष्ट लाडे द्वन्यंकन दीपक पांडे नर्मान सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी नर्मान वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती CIET NCERT झाल जर्मान झाल झाल झाल